जै बाबा वर्फानी जी, भूखे को अन और प्यासे को पानी, बाबा जी के सभी प्यारे भक्तों को ओब नमस्षिवाई या नहीं मिलेगा, तो बाबा जी के प्यारे भक्तों, आपको मैं बता दूँ ये बात, कि आज से 19 साल पहले ये फैसलितिया वहाँ पे बहुत कम थी, लेकिन अभी पिछले साल से, वहाँ पे काफी अच्छा मार्केट बना दिया गया है अंदर ये अंदर, जो की छोटी दु दुकाने बना दे गई हैं, वहाँ पे आपको जैकेट, कपड़े, जूते, रेनकोट, हर चीज मिल जाएगी, क्योंकि वहाँ पे जो बवस्ता है, चाहे बालटा लो आप पहल गाउं लो, पहल गाउं में काफी सारी दुकाने तो नहीं आप ये मान के चलिया, आप 15 दुका जहां पर आप ये सारा समान ले सकते हैं, तो ये तो हो गया उन भक्तों के लिए, जो किसी कारणवर्ष भूल गये या नहीं लाएं, पर मेरी एक परसन राय है आपके लिए, मैं आपको ये कहना चाहूंगा, इसमें से कुछ समान ऐसा है, जो आपको अपने साथ अपने घर जैसे की जूते, जो भी जूते आप यातरा में पहनेंगे, वो ने जूते पहनने से आपके पेरों में दिक्कत हो सकती है, तो मेरा कहने का मतलब यह है, कि जब भी आप जूते लें, तो यातरा से कम से कम भी 3-4 महने पहले जूते ले ले लें और उनको पहन के अपना normal walk करन या पैन के चलना वलना शुरू करें उससे क्या होगा वो जूता आपके पैर में सेट हो जाएगा और आपको बाद में दिक्कत नहीं करेगा अगर आप नया जूता सिथा पैने के जाकी तो सकते हैं आपका पैर काटे 생각 आपको चलने में दिक्क्त आए कंफरेबल ना हो, क्यूंकि वहां जूते मिलते हैं, कोई ब्रांडें नहीं मिलते हैं, नार्मल जूते मिलते हैं, जिस limited कि आप सिर्फ यात्रा कर सकते हैं, अब वह कितने कंफरेबल होंगे, आपके लिए नहीं होंगे, वह कहना मुष्किल है, बाकि जो भी समान है, रेन कोट हुए कपड़े हुए मौंकी कैप हुआ गलब्स हुए इन सब में तो आप अजस्मेंट कर सकते हैं तो परेशान होने की कोई जूरत नहीं है सारा समान वहाँ पर मिल जाता है शिरी अमरनाजी यातरा से जूरी किसी भी परकार की जानकारी के लिए आप हमारे नमबर पर मैसेज या कॉल करकर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं भूले बाबाजी के अशीरवाद से हमारी ये कोशिच रहेगी कि सही चानकारी और जल्द से जल्द आप तक पोचाई जाए बाबाजी के सभी प्यारे बक्तों को ओम नमस्षिवाए